नमस्कार दोस्तों, मैं kls Kanhaiya, आप सभी लोगों का sanskrit k2 classes में बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिएगा अब क्या होगा बीएड बनाम btc या डीएलएड, क्या है सच्चाई पूरी हम लोग जानेंगे। एनसीटीई ने राज्यों को भेजा पत्र, किस किस चीज़ पर चर्चा हुई है उन चीज़ों को विशेषकर ध्यान में रखते हुए बात करेंगे। ठीक है, देखिए जानना बहुत ज़रूरी है। आप लोग काफ़ी आपको न्यूज़ मिलती है, ये सारी मिलती है, तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। तो एक बार यहाँ पर देखिएगा क्या कहा है केंद्रीय विद्यालय वगैरह जो भी है उन चीज़ों से सारी कम्प्लीटली। केंद्रीय विद्यालय प्राइमरी शिक्षक में बीएड वाले बाहर, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केंद्रीय विद्यालय ने प्राथमिक शिक्षक की नियुक्ति में बीएड डिग्री वाले अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया है। सबसे पहली ये खबर। फिर बिहार की बात करें तो बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर ली गई परीक्षा में बीएड डिग्री धारकों अभ्यर्थियों के रिजल्ट जारी करने पर अभी अंतिम निर्णय नहीं हो सका है। ठीक है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले और एनसीटीई के निर्देश के बाद यहाँ भी बीएड वालों का लेवल फर्स्ट शिक्षक भर्ती से बाहर होना तय है। बीएड वालों को राहत देने के लिए बिहार में सत्तर हज़ार नई भर्ती शुरू होने वाली है। इसमें प्राइमरी शिक्षकों के पद नहीं होंगे। यानी कि सीधी सी बात यह कह दी है कि हम इसमें बीएड वाले नहीं लेंगे और बीएड वालों के लिए अलग से हम पदों को सृजित करेंगे, लेके आएँगे और उसमें आप लोग डालिएगा। एनसीटीई ने सभी राज्यों सरकारों को पत्र लिखकर कहा है कि वे बीएड और डीएलएड btc विवाद पर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को माने और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बीएड डिग्री धारक लेवल फर्स्ट में आवेदन करने के योग्य नहीं है। सीधा देखो यहाँ पर कह दिया गया। अब बात आती है यहाँ पर उनहत्तर हज़ार भर्ती की, तो उनहत्तर हज़ार भर्ती का जो जीओ है वही रद्द कर दिया गया है, तो उस पर थोड़े संकट से मंडराने वाले हैं। और क्योंकि अभी मैं उसकी भी आगे आपको दिखाऊंगा क्या-क्या चीज़ें निकल रही हैं। तो बीएड बनाम डीएलएड राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद एनसीटीई ने सभी राज्य सरकार को पत्र लिखकर कहा है कि वे बीएड डीएलएड btc विवाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले को माने। ठीक है, ये सारी चीज़ें आ गई। जो यहाँ से एक से पाँच तक बीएड को अमान्य कर दिया, माना नहीं जाएगा। ठीक है, अब बात आती है यहाँ नीचे देखिए btc बेसिक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट के बारे में आप जानते हैं कि इसकी फुल फॉर्म ये होती है। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर सीधा का क्या कहा गया है कि डीएलएड हो चाहे btc हो, किस किए अभ्यर्थियों ही अभ्यर्थी ही शिक्षक बनने के पात्र हैं। अर्थात एक से पाँच तक की जो बात है, एक से पाँच तक की वो केवल केवल btc हो, डीएलएड हो, ठीक है, तो यही केवल शिक्षक बनने के पात्र हैं। सभी राज्य व उनके शिक्षक विभागों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानना होगा। और यह महा अगस्त माह में शीर्ष अदालत ने एन राष्ट्रीय शिक्षा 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 परिषद के ये उस गजट नोटिफिकेशन को खारिज कर दिया था। ठीक है, ये भाई उसी बात कर रहा हूँ मैं जो गजट खारिज कर दिया गया है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो जब नोटिफिकेशन आपका सीधा सीधा कर रहे हो तो सब चीज़ नोटिफिकेशन मानी जाती है, तो आप फिर ये क्यों कर रहे हो? क्योंकि सबसे बड़ी समस्या होती है यहाँ पर हाँ विद्या हम लोगों विद्यार्थियों की। ठीक है, इसके आगे बात करें तो लेवल फर्स्ट में पास होंगे, यानी कि जो बीएड डिग्री धारक लेवल फर्स्ट में पास होते हैं तो उन्हें नियुक्ति के बाद छः महीने का ब्रिज कोर्स कराना होगा। ये बात कही गई थी, ठीक है, ये बात कही गई थी। ओके, चलिए अब मैं आपको बात करूं तो यहाँ पर एक ये देखो, एक अखबार में भी बीएड वालों के लिए थोड़ी है बुरी खबर, बट सच्चाई जो है वही मैं बता रहा हूँ। इकसठ हज़ार शिक्षक भर्ती में चयनित बीएड अभ्यर्थियों के विदाई के संकेत, सहमे शिक्षक। ठीक है, ब्रिज कोर्स कराने में सहमति नहीं दिखती सरकार है। हाई कोर्ट में बीएड अभ्यर्थियों ने दी दस्तक। तो ये सबसे बड़ा अहम भूमिका ये दिखाई देती है, कहीं ना कहीं समस्याएं आने की संभावना है। ठीक है, तो यही है सच्चाई, ये आपको दिखाने के लिए मैंने इस वीडियो को बताया है। तो आप इन चीज़ों को जानते रहिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर कोई आपके मन में सवाल हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके, तो thank you so much, bye bye, take care. Okay, हाँ चलिए, तो ये चीज़ आपके सामने विराजमान थी।